जैसा कि आप सभी देख रहे हैं, मैं यहाँ प्राइट छेटर के अंदर खड़ा हूँ और यहाँ पर सैक्रों की तादाद में भीर जमा हो चुकी है। बलकि वो एक जादू गर्भी हैं, जिन्होंने अपने शांदार अभिनेसर लोगों का दिल जीत दिया है। बलकि पूरी दुनिया में मशूर, इतनी कम उम्र में इतना मान सम्मान, शायद ही किसी सूपरस्टार को मिला होगा। राणा वो एक्टर हैं, जिसका काम्याब शो ये अजीब जिन्दगी कल अपना सौबा शो पूरा करने जा रहा है। एक्टी नाम राणा, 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 कोई नाम ने मीडिया वालोंगे पार दूसरा कुस्तो कारना पड़ेगा, इसका कुस्तो कारना, राणा, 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 राण एक वार कहा नहीं मतलब नहीं कोई छुट्टी नहीं मिलेगी एरे टुकडों में पलते हो और मुझसे जमान लडाते हो तुम लगता तुम्हें मेरी बास समझ में नहीं आ रही है वहीं आके समझाना पड़ेगा क्या देखो सुबह सुबह फोन मत किया करो मुझे हलो अपने उस पति को बोल फोन उठाए औरना मैं अभी तेरे खारा जाओंगा देखो अमर शान्त हो जाओ मैं कुछ करती हूँ ना तुम्हें पैसा मिलेगा ना ही कोई छुट्टी समझ रहो ना डालिंग इस तरह से कुछ से नहीं होते आपका बीपी हाई हो जाएगा ये लीचे रामो रामो कहां मर गया ये डालिंग रामो बाजार गया है मैं देखती हूँ रिलेक्स आ रहे हूँ सिर्टी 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 मुझे पता करुश का सवाश्यू है और उसे मैंने कहां से कहां पहुचा दिया, यह तो तुम्हें मालूम है ना? हाहा, मुझे पता है कलुष का सोवाश्यो है सिर्जी, सिर्जी मुझे भी वहां पहुचा दीजे ना अब बरताश्नी होता मुझसे इस से जाद में सेहने भांगा सिर्जी सिर्जी, प्लीज, मुझे भाट फिर से स्टाट प्रादीजी, प्लीज अरे, अमर यह क्या कर रहे, उठो, उठो अचा, ठीक है कल तुम शूपर आजाना हूँ, थेटर में मैं तुम्हें नए तरीके से लाँच करूँगा सच, सिर्जी? हाँ, लेकिन ठीन घंटे पहले पहुचाना अरे, सिर्जी, तीन नहीं चार घंटे पहले हाजर होजाँगा थाइक्यू, थाइक्यू सिर्जी थाइक्यू थाइक्यू जाले, कल तो राना का सौवाश हो है तो फिर आप अमर को कैसे लांच करोगे? रीटा, जहरी को असली हीरे की पहचान होती है अमर वो हीरा है उसके अंदर हुना रहा है कल उसकी शोव में एक नई एंट्री करवाँगा अगर दश्कों को पसंद आभी, उसे रख लूगा पर वैसे भी, राना आजकल बहुत ओड़ रहा है दाले, आपका दिल कितना बड़ा है राना, आज तो तू गया क्योंकि आज मैं हर तरफ चा जाओंगा लोग पागलों की तरह चलाएंगे आमार, ONCE MORE! आमार, ONCE MORE! YES! ताइम तो शॉमार कमन, कमन, कमन YES! MY WALLET! YES! राना, आज सब को पता चल जाएगा कि कौन है असली स्टार कौन है तलेंटेड कुछ मुझे चक्कर से क्यो आ रहे है अरी पसीना? यह ता पसीना क्यो आ रहे है मुझे? हुआ यह हो क्या रहे? कुछ हो क्या रहे है कुछ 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 बढग डोक्टर, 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 जब देखो, काम, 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 डोक्टर साब की चिक-चिक, मरीज की दवाई, यह यह वो, यही एक जगाय जहां में सुखून से गाने सुन सकता हूँ. क्या बत्तमीज है यह? कि अगाय यहाँ जाएगे, यहाँ जाएगे, यहाँ रिखनुगा इसको, चोड़ूगा नी, इधर से यहाँखा. मरस हम, कि सबगे में इस दॉस्तापका? इस दोर से थपर मारा? मरस हम, मरस हम भोलते का ने मुछ? मरस हम? मरस हम? कर दो तो अज़े तो इसे तो मशूर थेटर आर्टिस्ट अमर है स्वाइब यससे कोई क्यों हारेगा वह भी हॉस्पिटल में अज़ा गोट के मारा गया है अज़ा आपका पेशेंट है आप में इसे बिना एटेंटेंट के यहां पे छोड़ दिया अकेले I'm sorry sir, लेकिन अमर को यहां food poisoning के इलाच के लिए लाया गया था और इनकी तविया ठीक हो रही थी इसलिए मैंने सोचा की उसे अकेला छोड़ दो अब यह बताओ के यहां पे किसी को देखा था आप लोगोंने को यह आया था अमर से मिलने के लिए हाँ sir, मैंने देखा था, वो फायर एक्जिट के पास से वो बंदा गया हो, sir, बहुत ही बद्तमीज आद्मी था हूँ इसका चेहरा तो याद हो का तु मैं उस सर्फिरे इंसान की मैं शकल कैसे बून सकता हूँ पड़ी Sir, sketch यह तो मनोहर है, प्राइट ठेटर का मालिक Sir, जिस दिन यह बद्दिमाग आत्मी आपके हाथ में आ गया ना, मेरी तरफ से भी खुब दोला इसको Sir, यह मनोहर तो बड़ा पहुचा हूआ निकला इस मनोहर को बिना बता है, पूश्टाच के लिए ले जाना होगा, वरना यह हाथ नहीं आएगा लेकिन वो केसी, Sir? यह प्राइट ठेटर में कौन सा नाटक चल रहा है, नाम क्या है? यह अजिब जिंदगी यह क्या मतलब? नाटक का नाम है हो Sir, उस नाटक का तो आज साभा शो है शो कितने बज़े? शे बज़े अग खतम होता है, आठ बज़े शो देखने जाना है? नहीं वहाँ पैरा देना है चौँ जार्लिंग, देखा हमारे यहां की सिक्रेटी कितनी सकत है लेकिन ढालिंग, हम तो यहां के मालिक हैं ना तो क्या हुआ? कानून सब के लिए बराबर है हमें अपनी तलासी देनी चाहिए जार्लिंग, लेकिन आप यहां के मालिक हो मैं आपकी वाइफ, तो मैं यहां की मालकीन हुई और अगर मेरी चेकिंग सब के सामने हुई तो वो मेरी इंसल्ट होगी और अल बी वेरी अपसेट ओके, आओ डर्ली इस्क्यूज मी सर आप बीना चेकिंगे अंदर नी जा सकते हैं आप जरा इदर आएंगे प्लीस मेडम आप भी तुम जानता नहीं हम इस टेटर के मालिक है नए आयो क्या हुआ सॉरी सर, मुझे पता नी था, सॉरी मेडम अच्छा सुन, मेरा ख़डू सेथ आगया, मैं रखती हू ना सर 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 धन्यवाग अमारे, जो आप पधारे नूरी, नूरी, यहां सर, यह आपको आपकी सीट तक ले जाएगी पूरा फ्रंट रो मैने आपके लिए बुक्या है ठीक वैसे जैसे आपको चाहिए था भई, खास इंसान के लिए खास सीट सर, आपकी इजाज़स हो, में बैक स्टेइज जाओ हाँ, हाँ, जौँ, जौँ, एजवधिए शोअ, सर आए ये सर, आए माम तुम कान होती हैं, मैं सीट मे ले जाने वाली हम इस थेटर के माली कहें हैं मुझे मालू में एक एक सीट कैसे लगी हैं और कहां बैठना है हमाना, एरो को तूम विल्कम माम, विल्कम सर हेलो सर, हेलो माम आये मैं आपके सीर्सक लेके चलती हूँ आये सर वह जुरूत नहीं है, हम खोज चले जाएंगे आओ डालिंग, आने दो नहीं से आये सर आओ यहाँ, बैठो देखा, आगे वाली पूरी रो में, मैं और सिफ तुम सर, माम, आप लो कुछ लेंगे, कुछ थंडा, कुछ स्नाक्स वरगेरा थैंक यू सो मँच, अभी हमें कुछ नहीं चाहिए और अगर मुझे कुछ चाहिए होगा तुम मैं खट फुटकोट से जा के रहे लोगे और प्लीज दो नहीं दिस्टाब अगरे ओकी माम तेल करता है इंका तुम कलाद अबातु मैं मेरा भी यही मन करता है करता है आदिया, क्या ख़ब? मनुर आ गिया, अंदर नाटक देख रहा है, उसकी गाड़ी भी पार्की में खड़ी है, ठीक है, नाटक खाता माने का वेट करते है सर क्यों ना हम मनुर से अंदर जा कर पूछ दाश करें, ने, अंदर ने देट ही कर रहा है, अंदर हंगावा मत जाएगा, जितने भी एंट्रेंस थेटर पर सब पर नजर रखते हैं सर, मैं आडिटोरें के अंदर जाकर नदर रखता हूँ, शो भी देख लूँगा और नदर भी रखूगा मात, मात जिससे पकड़ने आया थे, उसे ही किसी ने मार दिया अब वी एतने लोगं के सामने हैं किसी नाटक में किसी ने हमला किया है सर, यह देखिए, यह से तूटी हुए गड़ी मिली है आप ऐसे कोई पेचानता है इस गड़ी को? यह भूँ, मेरी अस्पुन के बोच है माडम, माडम सभाली आपने आपके तापाई हुए आपे आप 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 बैठी थे ना मनौर जी के साथ ले देखने के लिए जी, मैं उनके पास बैठी थी लेकिन मैं मैंने कुछ नहीं देखा जब नाइट आई तो मैंने देखा कि आप इनके भगल में बैठी थी तो आपने कुछ देखा या सुना तो होगा ना या फिर यह ऐसा तो नहीं के आप इने अपने पती मनौर को साब आप यह क्या कह रहे हैं मेरे हस्मेट की बहुत हुई है मैं प्लेक देखने में इतनी खोग आई थी कि वह क्या है न सर रावा सर इतनी अच्छी एक्टिंग करते हैं कि लोग उनकी एक्टिंग देकर सब कुछ भूल जाते हैं तो मैंनेजर साब आप आप कहा थे जब यह कौन हुआ मैं यही था सर बैक्स्टेजी और इनकी आसपास और कौन बैड़ा था रीटा मैडम के अलावार कोई नहीं बैड़ा था मनोर जी के लिए मैंने पूरी फ्रंट रो खाली करवाई थी उन्हें इसी तरह की सीटिंग बहुत पसंद थी खमाल है आसमें कोई भी नहीं था कुछ नो कुछ नो करबड़ है यह मैडम इनके भगल में बैटी थी मगर लिनो ने कुछ देखा नहीं, सुना नहीं कैसे हो सकता है चलो, इनसे पूछ लेते हैं शायद इनमें से कोई कुछ बता सके प्लीज आप लोग शान्त हो जाएए देखे हमारी तहकीकाद चल रही है प्लीज शान्त हो जाएए सर हमें क्यों रोग के रखा है हमें जाने क्यों नहीं देते आप देखेए खुणी तक पहुशने के लिए हमें आप लोग उसे कुछ ताच करने होगी आप लोग के सामने एक आदमी का खौन हो गया है अगर आप मेंसे किसी ने कुछ देखा हो कोई खास चीज, कोई ऐसी चीज जो अजीब लग रही हो, जिसे हम खुणी तक पहुश सकें नहीं सर, कुछ नहीं देखा कुछ तो सुना होगा मनोड जी की चीखने की आवाज है या फिर या फिर कुछ और नहीं सर, नहीं सर नहीं सर, कुछ नहीं अपता है लोग उने सोच लिया कि एक साथ ना बोलेंगे ठीक है तेरा आपको लंबे समय तक या रुखना पड़ेगा सर, सर मुझे कुछ बताना है आपको सर मैं नूरी हूँ और ये नैना हम थियेटर के अटेंडेंस है क्या कहना चाहती है सर, एक्चुली सेर जी ने तो मुझे सीट तक लेजाने की भी इजाज़त नहीं दी थी लेकिन रीटा मैम के समझाने पर नैना उन्हीं लेकर गई थी तो क्या देखा तुमने वाब अन्दोनों के बीच कोई जगड़ा या किसी बात को लेक्यान बनते है नहीं सर, कुछ देखने का मौका ही नहीं मिला क्योंकि उन्दोनों नो मुझे वापस भेज़ दिया और जब मैंने रीटा मैम से कुछ कोल रिंग्स वगेरे के लिए पूछा तो उन्होंने साफ मना कर दिया और कहा कि उन्हें कोई डिस्टर्ब ना करे क्या ये रीटा नाटा के दौरान बाहर गई दिख्या पता नहीं सर, हमने तो कुछ नहीं देखा ठीक हा तो इस्टार से भी मिल लेते हैं आप इस्टराना आप कया बता सकते हैं? कैसे वही है, सर? में क्या बता हूँ सर? मैं वहीं पर था? लेकिन कुछ देखी नहीं पहुए सब बेरीवज़े से हुआ सर मेरी वज़े से उनकी जान गई प्रत कोड़ा भी द्यान दिया होता तो तो आद मेरा सारा द्यान अभी नहीं पर ही था सर सौवेशो का जो प्रेशर होता है सब उसी मुझे ही पता था सीर्ड जी किसी की साथ कोई दुश्मनी दुश्मनी तो सबसे थी सर सब उन से जलते थे आप कब से जानते थे सीर्ड बर्सों से सर जब मैं पहली बार इस शहर में काम डुणने आया था तो तो इन्होंने ही मुझे काम दिया था इन्होंने ही मुझे स्टार बनाया और आज ये कौन है सर ये नत्तू है मैरा असिस्टंट है तुम कहां थे? सर ये बैक्स्टेज था विचरा बोल नहीं सकता सर सर जितनी जल्दी हो सके प्लीज खुनी को ढूंड निकालिये सर शो अगर वापस शुरू नहीं हो तो शो तो नहीं शुरू होगा जब तक केश स्वाल नहीं हो जाता केटर बंद रहेगा सर सर मिल गया मिला मिला क्या मिला तारिकाजी मानवर के घाव के स्कैन में खून का सुखावा बुलबुला ठून रहे था सुखी वे खून का बुलबुला मैं को समझा नहीं खून का बुलबुला हा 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 सुनने में कितना खतरनाक लगता नहीं जा हो गया बेया से ए ठीक है नहीं तो मैं समझा था मैं अपनी जिंदकी में इतना भारिक गाव कभी देखा ने मैंसा है जैसे जए आध्यर ज्यसी में बहुत तेज़ी से चुरि Посो सीध गुसी और तें इसके मावथ हो ग nue sy लेकिन चुरि से इतना भारिक गाव कहसे बन सकता है सर और जींदधाया ता आखिरjśćidents सी। मतलब एर एंबोलिसम. सालूं के साब मैं कुछ समजानी हॉ इoug, अगर कोई चीज किसी की तरह बहुत तेजी से खेक हैी इतनी तेजी से ये चुरी ह्renoको चीरती हुई चीड एथ की सीने में मोसि हुए कि हवा का एक बुलबुला भी इसके जख्त पे लेकर थे और वो हवा का बुलबुला कहलाता है एर एमबलिसम पिर लेकिन डोग सब आप इतने यकीन के साथ कैसे कह सकते हैं कि इनकी मौत एर एमबलिसम के वज़े से हुई है यूपकि मनौर के घाओं में से हमें सोखे हुए खोन का बुलबुला मिला है मतलब एक इसे शातिर चुरेबास का काम है बिलकूर अलूं के साब सीधे बोल देते कि यह काम किसी चुरेबास का है इतना घुमा फिरा के बोलने की क्या जरूर्बत थी अगर नहीं बताता तो तो तुझे एर एमबलिसम का पता कैसे चल गचा इसे है? हाँ, इसे तो इस मामने में तो हमारी मदद एका नहीं कर सकता है सज्जु सज्जु? कौन सज्जु? सज्जु बहुत बड़ा चुरेवाद है एक मॉडर के केस में इसे जेल बेज़ दिया गया था ही बता सकता है के शहर में उसके अलावा और कौन चुरेवाद है बता करो इस वक्त कौन से जेल में और उसे भार लाने का बंद बस करो, अभी अरी ओडियंस में चलते शो में मनोर का खुन होगी है पता ही नहीं चलना है कि ये खुनी आया कहा से और काहा से निकल गया आसर, यहां से तो कुछ मिला भी नहीं जिस हतियार से खुन हुआ वो भी नहीं मिला वही तो, अजीब बात है यहां से मनोर बैठा था स्टेज से किसी ने सामने से उस पे बार किया और वो हतियार भी गाया में और कुनी भी गाया में श्रेया, यह CCTV फुटेज चेक करो, देखो, कोई यहां से आयागया, आयागया सब, वांच और इन सब को जारा लाइन में कड़ा करो, सब के तलाशे लेते हैं स्कीज मी, जी माँ, अभी जो शो चलना था, उसका फुटेज दिखाए प्लिस मैं माँ, आडिटोरियम के अंदर की फुटेज अफशाद नहीं देख पाएंगे, क्योंकि शो के दौरा लाइट बंद होती है कोई बात ने, हमें फिर भी सारी फुटेज देखनी है कौन अंदर आया, कौन बाहर गया, सब कुछ ओके माँ सर, हमें जो पता था, हम औरड़ी आपको पता चुके हैं अब हमें क्यों रोके रखा है हाँ, हमें भी दर जाना है एक मिनट, एक मिनट, देखिये, आप सब की तलाशी ली जाएगी उसके बाद जिसको जा जाना जा सकता है बड़ा को अपरेट किजे, प्लीज नप बड़ा को अप्लीजल का रहा है जाएगी तलाएगी नपसुर मिनटर्म झाद तलाएगी झाएगी प्लाएगी उखता में लिचा करते लेशएजने करें पर आपको, ठीकिए? मेरे तब्ये ठीक नी लग रहे है होथ धकावट अरे है मै रहस्स करना जाते ह। Sir, please मेरे घर जाना जाते हो Sir, इमकी तब्ये ठीक नी लग रहे है ठीके इनको आदो ठीके इनको गर छोड़ दो Sir मेरे गरडे फार चौर्ड में मैं, मैं जली जाओंगे. थांक्यू सुमाज. आरे, फिलाउट तर्च वड़दू. ये सर्. आई? अराम. कमाल है, कोई अपनी जगह से उठावे नहीं है. एक मनेट, रुवाइन कीज़े. ये? सर्. इन बेसे तो किसी के बास कुछ बनी बला. कमाल है. अधियार गया का? ठीके अभी आप लुग जा सकते हैं. जरूरत बढ़ेगी तो आपको दुबारा बुलाएंगे. थांक्यू बेमाज. आच्रया. सर्. एक औरत अपनी जगह से उठी थी. क्या? पांत-दस मिद बाद वापस लॉटी और अपनी जगह पर फिर से बैट गई. कौन थी वारू? रीटा. माय काट. वो आवी अभी पार्किंग लॉट में होगी. उसको पकड़ो जल्दी. यह रीटा बाद बड़ी ड्रामेवाज है. ठीक है आप? धान से हां? सामने देखिये. आराम से जलिए. आराम से. थैंक यू सो मच. एक काम करिये. आप बैठिये. मैं अभी आती हूँ और आपको डॉक्टर के पास लेके जाती हूँ. ठीक है. यह सर. जबंती नीटा को रोको. चल्दी. ए! रुक! बाहर निकल! यह वार? निकल बाहर! क्या हो रहा है? क्या बत्ते मीजी, आप मुझे घर के ने जाएंके दे रहे? मनोर का खोन करके भाग रही हो. साथ पचास को आडिटोरियम से बाहर निकली थी तुम. अपनी जगा किसी भाड़े का टट्टू को बिछाया, मनोर का खोन करवाया, और पांच-दस मिनट के बाद वापस वहां पाँच कई. ये क्या कह रहे है आप? मैं कही नहीं गई थी? आपके आडिटोरियम में हर जगा सीसी टीवी कैमरे लगे हुए है. सब कुछ रिकॉर्ड हो रहा है. कौन आया, कौन गया. सब कुछ. फिर भी जुट बोले हो तूम. हाँ. मैं थेटर के बाहर गई थी. क्यों? क्यों गई थी? क्यों क्यों गई थी? मेरी गन नहीं चल रही थी. गन? जोड़े से. क्यों गई थी? क्यों तो इसे मनोर का कुन दूआ है? मैंने मनोर को नहीं मारा. मुझे इस बात बहुत अफसोस है, कि मैं उसे नहीं मासखी. मैं मनोर के साथ यहां में इसे लियाए थी, कि मैं उसे मासखू. लेकिन जब मैंने गन निकाली तो वो चल नहीं रही थी. उसी को चेक करने के लिए मैं बहार आई थी. समय निकल रहा था, इसलिए मैं वापस चली आई. क्यों मारना चाहती थी मनोर को? उसने में में मार को मारा था. मैं उसका बदला लेना चाहती थी. अमर के खून का बदला? अमर मेरा बहुत ही स्पेशल दोस्त था. हम एक दूसरे को जाते थे. हम दोनों बहुत करीब आचुके थे. शायद इसी के बारे में मनोर को भनक पड़ गए थी. और जब अमर का अचाना खून हुआ, तो मैं समझ गए थी कि मनोर ने अमर को मारा है. अरे मनोर जिसे घटिया इंसान से, तो मैंने पैसे के लिए शाली की थी. लेकिन मेरा दिल, मेरा सिफ अमर को चाहता था. लेकिन अमर मुझ से साथा रफमज को चाहने लगा था. लेकिन तो मनोर को तो कहीं भी मार सकती थी. यहां तीयटर में क्यों मारने आई थी, इतनी बीड़ बाड़ मैं. यह क्या क्रती, मनोर मुझे इजबतस थी यहां पे लिए आया था. कह रहा था कि राना का सौवाज शो है, मेरी को स्पेशल एंट्री होगी, मुझे सम्मानित किया जाएग वगरा वगरा. मुझे लगा, यही सबसे अचा मौका है. मैं असे मार दूँगी, और फेड में निकल लोगी. मनोर के स्पेशल एंट्री, यह क्या है? मुझे नहीं बता, यहश्वन ने मनोर को इस स्पेशल एंट्री के बारे में बताया था. मनोर सुबह आया भी था. इस स्पेशल एंट्री की रिहोसल की लिए. सलाम साब साब, आप तो वैसे एकदम फिट लग रहे हैं हाँ, मेरा सच उगलवाने का स्टाइल भी वैसे का वैसा ही है क्या साब, आपका थपड़ और दर्वाजा कैसे बूल सकता हूं साब पर जाब अभी तो अपन आपका महमान है कुछ खातिरदारी तो बंदी है न साब बकवास बनकर और ये बता के तु किसी चुरीवास को जानता है जो इस शेयर का हो और जिसने पहले कभी तेरे साथ काम किया हो आप तब घला सुक्रा है तोड़ा पानी मिलेगा का बता आप जानकर क्या करोगे साब मतलब पुझे पता है हाँ पता है लेकिन एक शर्थ पर बता हूंगा तो C.I.D. के सामने शर्थ रखेगा साब पहली बार C.I.D. के काम होगा वो शर्थ तो बनता है न साबरी बोल मेरी सजा माप करवा दो साब फिर मैं आप कोई शहर के एक से एक खरेक छुरे बाज का पता बता दूगा साज्जू अगर तेरी बात सच निकली न तो इसके बारे में हम बाद में सोच सकते है ठीके साब बताता हूं एक छुरे बाज है जो बड़े मैदान वाले सरकस में काम करता था फादी मास्तर छुरे वाजा साब कहां मिलेगे अब कहां मिलेगा यह मुझे पता नहीं यह आपको बड़े मैदान में जाके पता करना पड़ेगा हम कुछ पता करने वाले ने पता करेगा तू यह ले, फोन वहाँ, यल्दी, स्पीकर पे लगए अलो, हलो काका, मैं सजू अरे सजू, कैसा है तो, तेरी सदा पूरी हो गई नहीं काका, अब लगता है जल्दी पूरी हो जाएगी काका वो राजू छूरे वाज अपने सरकस में काम करता था ना क्या आप भी वो सरकस में काम करता है आरे नहीं बेटा, सरकस तो कपका 한 बंध हो चुका है आप तो उसकी जगाए यहां मैदन में बच्चे कहलते हैं और राजू का भी कोई पता नहीं तुमने तो राजु को देखा है ना, देखता कैसे है वो यह आद नहीं, यह तो बढ़ी, अभी जीट को फोन लगा, पता करो का है वो? यह सर, क्यों साब, आपका काम तो हो गया है ना साब, अब मेरा काम कर दीजिये ना साब यूँ, असक्यू रहा है साब सच्चू, एक बात हमेशा याद रखना, सी आईडी और चोर कर रिष्टा हमेशा एक तरफा होता है, जहां पे सिर्फ चोर सच बोलता है दो दो खून करके तरजब माफ करने की बात कर रहा तू, दिमाग कराब है तेरा, ले जाओ से सर, अभी जीट सर का फोन नहीं लग रहा है, किसी का भी फोन नहीं लग रहा है अमें ट्रेटर में अभी जाना होगा कैसा है यह शंदी आप? अरे सर, आप यहाँ? यहाँ, आप से कुछ फूच्टाश करनी थी सर में आपको सब कुछ बता चुका हूँ, मुझे और कुछ नहीं पता आप बस इस केस का हल निकलवाईए और यह खेटर फिर से खुलवाईए हल तो तभी निकलेगा यह शंदी जब आप हमें स्पेशल एंट्री के बारे में बताएं स्पेशल एंट्री? वो कह है, सर? वही जो आपने मनवार से कहा था कि आप उसे किसी स्पेशल तरीके से एंट्री करवाएं क्या है वो स्पेशल एंट्री? सर, अब आप कैसे जानते हैं इस स्पेशल एंट्री के बारे में? देगे, हामें तो बहुत कुछ पता है बेतर होगा आप अपने आप बता दो औरना बहुत प्राव्लम हो जाएगी सर, वो जह कुछ नहीं पता, मुझे तो वो बस मतलब इतना बता आगया थे कि जो कुछ भी तुमसे कहा गया ना सब कुछ सच सच पता कुझे सर, वो मुझे बताया था कि नाटक खतम होने के 10 मिनिट पहले सर, अब सेचिन, सभालो से श्रेया, बंच सर, बंच, इतने पुक्ला सर, नहीं तरे कुछ है कि दब है मैं भी सोच रहा हूँ अटना सर, यह दर्वास यह दर्वास? अटर्चल के देखते है मैं गोन अटना अटना सर, यह दर्वास नहीं, वी दो दो है, वो सकता है खुनिया भी आस-पास हो, लट है ना, दोस्तर देखता हूँ सर ये क्या है? क्या ही आसे है ये कि ये सल कर चा़िए! कि अले से ले साथ !!! Sir! यह सर्य सीख Sir! जाते Satchin Sir! Sir, में नीचे जारे हूं Sir! Satchin Sir! Sir! शरांते अपिजीट Sir आप लोग यहां पे अरे यह चक्कर है क्या? Sir! Sir! Satchin Sir! रोगोष स्टिस्टिस यह तो स्टिस्टिस यह इंए स्टिस्ट्स स्टिस्टिस शर्अचल Satchin विश्टिस Satchin यह चक्कर है मै असरी हो गया रहा है? कुछ समझ में नहीं है कुछ-कुछ समझ में आ रहा है सचे बहुत प्लाइनिंग के साथ किया गया है यह सब को नहीं बहुत जालाक है सर मतलब? इसके उपर और अडिटोरियम कौन से सीट पर बैठी थे तों? फ्रेंट रो की फोर्ट सीट पे वहीं जहां पर मनौर बैठावा था अच्छा तो यह बेस्मेंट का कमरा खास मनौर को मारने के लिए बनाए के लिए तो इसका मतलब शोक के दौरान किसी ने यह नॉब घुमाया और मनौर को सीट से नीचे ले के आए करेक्ट, जैसे जैवन्ती नीचे आई और उसके बाद मनौर का खून किया अब फिर नॉब घुमाया और सीट के साथ मनौर को उपर पहुचा दी तो यह थी मनौर की स्पेशल एंट्री ठीक कहा अबे जिए तो आखिर तुमने यह कमरा ढूंडी लिया बगर अफ्सोस, तुम लोग यहां से बच के नहीं जा सकते श्रेया सर, वो देखो, स्केच पे श्वंत है उमर चुका है सिर्फ इसने माने सर, किसी का भी फोन नहीं लग रहा है कहीं उनकी जान को कोई खता तो नहीं है ने फ्रेड़ी, ऐसा नहीं हो सकता एक बात समझ में नहीं है रहे, सर इस स्टेश पे हर लोग मर कर रहे जल देख, आसपास देखो यह क्या है बहुत आदत है ना तुम लोगों को तुसरों के काम में टांगड़ाने की लेकि नहीं बड़ा नहीं पाओगे क्योंकि तुम लोग यहां से जिंदा बच के नहीं जा पाओगे सर, यह किसकी आवज है निचे चल कर देखना होगा यहां से चलते नहीं दिविया, लाश के पास रोओ यह और रसर डूनना होगा जो मानना पड़ेगा भाई क्या दिमाग पाया यार तुमने वाँ मनोर के मानने के लिए क्या-क्या तहरी की थी तुम आखिर मेरा यह तेज दिमाग काम आही गया इस सिट का उपर से नीचे आना यह नो यह सब मेरे दिमाग के ही उपर जती अरे लेकिन मनोर ने बिगाड़ा क्या था मारना क्यों चाहते थे उसको तुम सिर्फ पैसो की खादर इस ठेटर को बरबाद कर रहा था रोज मुझे धंकी देता कि राणा हावे में मत उड़ किसी और को स्टार मना दूँगा उसी वक्त मैंने ठान लिया कि मैं उसे मार कर इस ठेटर पर कबजा कर दो और एक सच्चे कलाकार की तरह इसे आगे बढ़ाँ का लेकिन मनोर स्पेशल एंट्री के लिए मान के से गया क्योंकि मैंने उसे कह दिया कि मनोर ये सोवा शो है तो कुछ भी करके उसे एक खास एंट्री करनी होगे मैंने उसे ये सीट भी दिखाए मैंने उसे कहा कि इसी कमरे से हम उसे स्टेज पर ले जाएंगे मैंने उसे ये भी कहा कि उसकी एक खास एंट्री देखकर लोग पागल हो जाएंगे ठेटर में तालिया मुझे ही वो मान किया परनाटक खतम होने के तस मिनिट पहले जब यश्वंद ने नौ भूमाया और जैसे मनोहर मीके आया हूं नथ्थो ने खण्यर फेगा और यश्वंद ने दुबारा मनौर्गो उपर पहुचा दिया कि यो अच्यर रेख्ञित। कि कि रूम एब येखस़्ाद कि अत्म Muhammad कि मुझे पहले पहलों कि खेखस्ध़ पहलों मलत कि आप तब कि और सक्थर स्वार मा कॽ Sh нормально रिंग एक मुझे वड़ चो पर भाक तक है? क्यों? राजू से नत्व बन कर यह आपना हुनर दिखाने चला है तू? सरकस में काम करने के बहुत शुक है नख अब तुम दोनों के एक अनोखे सरकस में भेजेंगे जेल जेल चानल क्लिक प्राइब खो लिंक एंज युच वच में दूब एंप आपा चानल जी कि अन्यान जी आपना के लिए और छाक्पॉश्टोग कर भीक अल्स इन शुन शायक्वाइब आपक्स्ट का भीकियह भावोड़ी आपकॉश्ट है